मूवी के स्टार्ट में हमें लीग ऑफ असैसिन्स की बिल्डिंग दिखाई जाती है, जहां पर Ra's Al Ghul अपनी टीम को अच्छी सी ट्रेनिंग दे रहा था। उसके साथ एक लड़का खड़ा था जिसका नाम Damian है। वो Ra's Al Ghul की बेटी Talia और Batman का बेटा है। और Ra's Al Ghul चाहता था कि उसके बाद ये ही लीग ऑफ असैसिन्स का लीडर बने, जिसकी वजह से वो उसे समझा रहा था कि तुम्हें भी इनको ऐसे ही ट्रेनिंग देनी होगी। Damian ये सब कुछ बहुत ध्यान से सुन रहा था कि अचानक से यहाँ पर कुछ और असैसिन्स अटैक कर देते हैं। पता चलता है कि इन असैसिन्स का लीडर Deathstroke है, जो कि बेसिकली Ra's Al Ghul की जगह इनके सारे असैसिन्स को लीड करना चाहता था। और जैसे ही उसको पता चला कि Ra's Al Ghul अब Damian को ये सारी ड्यूटी देगा, तो उसने Ra's Al Ghul के ऊपर अटैक कर दिया। अब इन सब में बहुत बुरी लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। इस सब के बीच में Ra's Al Ghul बहुत बुरी तरीके से जल जाता है। वो लजारस पिट तक भी पहुंच नहीं पाता, जिसकी वजह से वो फौरन मर जाता है। लजारस पिट बेसिकली एक ऐसा पूल था जिसमें एक ऐसा लिक्विड था जो कि किसी भी इंजरी को फौरन हील कर सकता था। इस सब के बीच में Deathstroke बहुत बुरे तरीके से हार रहा था और वहां से भागने ही वाला था, पर इससे पहले कि वो यहाँ से चला जाता, Damian उसे बहुत बुरे तरीके से जख्मी करता है, जिसके बाद वो वहां से भाग जाता है। अब Talia को समझ आ जाती है कि Damian को बचाने के लिए उसे Batman के पास जाना होगा, ताकि Batman Damian को समझा सके कि अब उसके लड़ने की उम्र नहीं, और इतने में ही Talia अपने डैड की मौत का बदला ले सके। दूसरी तरफ गॉथम सिटी में एक बहुत बड़ा सा मॉन्स्टर था जो कि बहुत तरह की चीजों को चुरा रहा। अब यहाँ पर Batman पहुंच जाता है और इस मॉन्स्टर से लड़ने लगता है, पर वो मॉन्स्टर बहुत ही बड़ा था और खतरनाक भी। इससे पहले कि वो Batman को बिल्कुल मार देता, यहाँ पर Talia पहुंच जाती है और Batman को बचा लेती है। अब इसके बाद वो Batman को सारी स्टोरी समझी है और Damian को Batman के पास छोड़कर चली जाती है। दूसरी तरफ हम Dr. Kirk को देखते हैं जो कि Ra's Al Ghul के लिए काम कर रहा था। वो एक ऐसा लिक्विड बना रहा था जो कि सारे असैसिन टीम को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर दे ताकि वो हर एक से लड़ सके। अब इतनी ही देर में यहाँ पर Deathstroke के आदमी पहुंच जाते हैं। Deathstroke यहाँ पर Dr. Kirk की पूरी फैमिली को अपने साथ ले जाता है और उसे कहता है कि मुझे एक ऐसा लिक्विड बना कर दो जो कि मेरी टीम को आधा बैट और आधा आदमी बना दे, और इसके बाद ही मैं तुम्हारी फैमिली को छोड़ूंगा, वरना ये सारे के सारे मारे जाएंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Batman अपने ऑफिस जाता है तो वहाँ पर Damian ऑलरेडी पहुंच चुका था। वो तो उसके ऑफिस की सिक्योरिटी को बहुत आराम से ब्रीच करके उसके ऑफिस में चला गया था। Batman को Damian कहता है कि इसी सिटी में Deathstroke का एक फ्रेंड रहता है और उसे सब पता होगा कि Deathstroke करना चाहता है और कहाँ पर मौजूद होगा। मैं उसे पकड़कर ये सारी इंफॉर्मेशन ले लेनी चाहिए। Batman Damian को समझाता है कि तुम अभी घर चले जाओ, हम ऐसे ही किसी को मार नहीं सकते। इसके बाद वो अपने ड्राइवर को बुलाता है और Damian को घर भेज देता है। Talia अपने डैड की डेथ का बदला लेने के लिए Deathstroke की सीक्रेट हाइड आउट पे पहुंच जाती है, पर वहां पर इनकी किस्मत कुछ खास काम नहीं करती है और ये सब के सब पकड़े जाते हैं। अब दूसरी से Batman उसी मॉन्स्टर से क्वेश्चन करने के लिए पहुंच जाता है और पूछता है कि तुम चुरा क्या रहे थे। जिसके बाद वो मॉन्स्टर बताता है कि मैं कुछ मेडिसिन चुरा रहा था Dr. Kirk के लिए, क्योंकि उसने बदले में मुझे ट्रीट करने का कहा था। मेरी स्किन में बहुत ज्यादा पेन हो रही है। Batman देखता है कि उसकी स्किन के ऊपर से बहुत सारे पीसेस नीचे उतर रहे थे और वो बहुत ज्यादा पेन में भी था। Batman इस मॉन्स्टर से कहता है कि तुम मुझे Dr. Kirk के घर का पता बता दो और इसके बदले में मैं तुम्हारी मदद करूंगा। अब इस मॉन्स्टर के पास और कोई और नहीं, वो बेचारा ऑलरेडी बहुत ज्यादा पेन में था और इसके साथ ही वो बैटमैन को Dr. Kirk के घर का एड्रेस दे देता है। जब Batman वहाँ पर पहुँचता है तो देखता है कि वहाँ पर और कोई भी नहीं। वहाँ पर उसको एक आधा बैट और आधा गोरिल्ला जैसा क्रीचर दिखाई देता है, जिसको Batman बहुत आराम से हरा देता है। Deathstroke नहीं चाहता था कि Dr. Kirk के घर से कोई भी ऐसा एविडेंस मिले कि वो Dr. Kirk की फैमिली को अपने साथ ले गया है, इसलिए वो वहाँ पर एक ड्रोन भेजता है उसके घर को उड़ा देने के लिए। Batman बड़ी मुश्किल से वहाँ से बच जाता है। दूसरी तरफ Damian अब Deathstroke के फ्रेंड के घर अकेला ही पहुँच जाता है, क्योंकि वो बहुत अच्छा ट्रेन था, उसे तो Ra's al Ghul ने खुद ही ट्रेन किया था। यहाँ पर वो उससे बहुत ज्यादा लड़ता है कि मुझे Deathstroke के घर का बताओ और बताओ कि वो वहाँ पर कहाँ छुपा है, पर उसका दोस्त उसे कुछ भी नहीं बताता। गुस्से में आकर Damian उसे मारने ही वाला था, बट एंड टाइम पर नाइट विंग वहाँ पहुँच जाता है और Damian को रोक देता है। इस सब के बाद Batman Damian को बहुत ज्यादा डांटता है कि मैंने तुम्हें मना किया था कहीं पे भी नहीं जाना और तुमने मेरी बात नहीं मानी। बट Batman इतना तो समझ गया था कि Damian सुकून से बैठने वाला नहीं। अब इसी का सोल्यूशन उसके पास एक ही था, वो अब रॉबिन के कपड़े Damian को देता है कि अगर इसने कुछ करना ही है तो मैं इसका साथ ही क्यों ना दे दूं। इसके बाद ये सब लोग कमिश्नर गॉर्डन के पास जाते हैं, जिसके पास एक ऐसी लोकेशन थी जहाँ पर शायद Deathstroke हो सकता था, और ये लोग सब वहाँ पर पहुँच जाते हैं। यहाँ पर पहुँचते ही इनको बहुत अजीब से क्रीचर्स नजर आते हैं जो कि आधे बैट और आधे ह्यूमंस थे। ये सब लोग इन बैट क्रीचर्स का मुकाबला करते हैं। यहाँ पर इनको Dr. Kirk भी मिलता है जो कि बताता है कि मैं यहाँ पर Deathstroke के लिए काम कर रहा हूँ, उसने ही मुझे बताया है कि ऐसा सोल्यूशन बनाओ जो कि उसकी सारी आर्मी को ऐसे ही मैन बैट्स में कन्वर्ट कर दे। इसके बाद अब नाइट विंग वहीं पर रुक जाता है और Dr. Kirk के साथ इसका एंटीडोट बनाने लगता है। इसके साथ ही Dr. Kirk Batman से रिक्वेस्ट करता है कि Deathstroke मेरी फैमिली को अपने साथ ले गया था, अब वो बहुत खतरे में है, प्लीज उनको जाकर बचा ले। इसके बाद Batman और Damian चले जाते हैं Dr. Kirk के बताए हुए एड्रेस पर, जो कि स्ट्रोक की एक सीक्रेट हाइड आउट। वहाँ पर उनको Dr. Kirk की फैमिली मिल जाती है। Dr. Kirk की बेटी Damian को एक डिवाइस देती है और कहती है कि मुझे Deathstroke ने ये डिवाइस तुम्हें देने को बोला था और ये भी कहा था कि ये Batman को मत बताना। Damian जब उस डिवाइस को ओपन करता है तो उसमें एक वीडियो थी जिसमें Deathstroke बताता है कि Damian तुम्हारी मॉम Talia मेरे पास है और अगर तुम अकेले मेरे पास ना आए तो मैं इसे मार दूंगा। इसके साथ वो Damian को एक लोकेशन भी दे देता है। दूसरी तरफ अब नाइट विंग को एक लोकेशन पता चला है Deathstroke, और ये वही लोकेशन थी जहाँ पर Damian को भी बुलाया गया था। नाइट विंग ये फौरन Batman को बताता है, बट इससे पहले कि Batman वहाँ पर पहुँचता, Damian वहाँ पर ऑलरेडी पहुँचा था।
अपनी मॉम को बचाने। डेथ स्ट्रोक तो वैसे ही Damian को मारना चाहता था और यही रीजन था कि उसने Ra's Al Ghul को भी मार दिया था, क्योंकि वो चाहता था कि सारे असैसिन्स को लीड वो ही करे। यहाँ पर जब Damian उसके सामने आता है तो वो उसे शूट कर देता है, पर इससे पहले कि गोली Damian को लगती, Talia उसके सामने आ जाती है और गोली उसे लग जाती है। इतनी देर में Batman भी यहाँ पर पहुंच जाता है। Deathstroke के सारे मैन बैट्स अब Batman के ऊपर अटैक करते हैं, पर वो अपने साथ कुछ सोनर डिवाइसेस लेकर आया था जिसके अंदर से सोनर वेव्स निकल रही। जैसे ही Batman ये सोनर डिवाइसेस ऑन करता है, इसमें से सोनर वेव्स निकलती हैं जो कि सारे मैन बैट्स को भगा देती है। अब ये सारा हाइड आउट बेसिकली पानी के अंदर बना था, जिसकी वजह से जैसे ही ये मैन बैट्स वहां से भागने की कोशिश करते हैं तो सारा ग्लास टूटने लगता है और पानी अंदर आने लग जाता है। Deathstroke ये देखकर वहां से भागता है और Damian उसको फॉलो करता है। इसके साथ ही Batman Talia के पास जाता है और वहां पर लजारस के अंदर उसे डालता है और जिसके साथ ही वो फौरन ठीक हो जाती है। इतनी देर में नाइट विंग और Dr. Kirk वहां पर एंटीडोट के साथ पहुंच चुके थे। इसके बाद वो सारे मैन बैट्स को चेंज कर देते हैं और ये सब लोग ठीक हो जाते हैं। दूसरी तरफ Damian और Deathstroke के बीच में बहुत बुरी लड़ाई हो रही थी, जिसमें बेसिकली Damian ही जीत रहा था। के ऊपर जब वो डेथ को बहुत बुरी तरीके से हरा देता है तो उसे मारता नहीं है और कहता है कि मैं Batman का बेटा हूँ और मैं ऐसे ही किसी को नहीं मारता। इसके साथ ही अब हर जगह पे पानी भरने लगा था। यहाँ से Batman, Talia और Damian बचकर भाग जाते हैं और Deathstroke वहीं पर फंसा रह जाता है। इसके बाद जब ये लोग यहाँ से चले जाते हैं तो Damian का भी दिल काफी बदल चुका था। वो अब डिसाइड करता है कि Batman के साथ ही रहेगा क्योंकि उसे यहाँ पर रहने में मजा आता है। इसके साथ ही Talia अब अपने बेटे Damian को Batman के पास छोड़कर चली जाती है। एंड में हम Batman और Damian को एक साथ देखते हैं और इसके साथ ही मूवी एंड हो जाती है।